फ्रेंड्स, अगर आपका आधार कार्ड कहीं गुम हो गया है या फिर खो गया है और आपको अपना आधार कार्ड नंबर भी नहीं पता है, फिर भी आप अपने आधार कार्ड को Download कर सकते हैं। कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कैसे आप अपने आधार कार्ड नंबर को पता करेंगे और नंबर पता करने के बाद कैसे Download करते हैं। ठीक है, मैं आपको दो तरीका बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से या फिर कंप्यूटर से गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और सर्च में यहाँ आपको टाइप करना है UIDAI और टाइप करके इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपके सामने पहला ही वेबसाइट मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने जो है ये वेबसाइट इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर प्रवेश करने के लिए आपको लैंग्वेज चूज करना होगा, तो जैसे कि हम इंग्लिश चूज कर लेते हैं। क्लिक करते ही आपके सामने जो है ये वेबसाइट ओपन होके आ जाएगा। अब जब ये वेबसाइट ओपन होके आएगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बहुत ही ध्यान से समझिएगा। आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आधार सर्विसेज है ना, यहीं पर आपको क्लिक करना है आधार सर्विसेज पे। आधार सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारा सर्विस आएगा और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा retrieve lost forgotten E I D U I D, यानी लॉस्ट हो चुका है अगर आपका आधार कार्ड तो आप इस पर क्लिक करेंगे, इसी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज इस तरीके से खुल के आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपना आधार में जो नाम है वो नाम टाइप करना है। देखिए आधार नेम, आधार में जो आपका नाम है वो नाम टाइप करेंगे। नाम आप स्पेस दे के भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से टाइप कर देते हैं और यहाँ पर इसी तरीके से आपको भी टाइप करना है। टाइप करने के बाद मोबाइल नंबर आपको टाइप करना है और मोबाइल नंबर कौन सा टाइप करना है, जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर टाइप करना है या फिर ईमेल आईडी, दोनों में से कोई एक टाइप करना है। और ये जो कैप्चा लिखा है कैप्चा टाइप करके और सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। ओटीपी डाल करके जैसे ही वेरीफाई करेंगे तो उससे होगा क्या कि आपके मोबाइल नंबर पर जो आपका आधार से लिंक है उस पर आपका 12 अंक का आधार नंबर चला जाएगा। आप देखेंगे कि आपका आधार नंबर उसी मोबाइल नंबर पे आ चुका है। ये आप ट्राई करके ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपका आया है या नहीं। अब दूसरा तरीका क्या है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। मान लीजिए आप वेबसाइट से नहीं करना चाहते हैं तो आप जो है किसी मोबाइल नंबर से, किसी भी मोबाइल नंबर से आपको क्या करना है, 1947 पे कॉल लगाना है। 1947 यानी 1947 जो नंबर है वो आधार कार्ड का हेल्पलाइन नंबर है, उससे आप जो है बात करके कस्टमर केयर से वहाँ पे आप अपने आधार कार्ड का नंबर पता कर सकते हैं। आपका आधार नंबर आपके मोबाइल नंबर पे आ जाएगा तो उसके बाद Download कैसे करना है, तो आपको सर्च में टाइप करना है माई आधार और टाइप करके इंटर करना है, या फिर ये डायरेक्ट वेबसाइट का भी नाम टाइप कर सकते हैं my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in. Friends, इस वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली इस पेज पे आ सकते हैं।
इस पेज पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ लॉगिन कर सकते हैं या फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ Download का भी ऑप्शन दिया गया है, Download आधार। देखिए इसी वेबसाइट से आप यहाँ से रिट्रीव या आधार नंबर, जो आधार कार्ड अभी हमने नंबर फाइंड किया, यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ से भी क्लिक करेंगे तो वही सेम पेज खुलेगा। देखिए यहाँ पर आधार नेम यानी अपना नाम टाइप करना है, मोबाइल नंबर, कैप्चा डायल करके सेंड ओटीपी करेंगे तो यहाँ से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। डैशबोर्ड पे क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे हमें Download करना है आधार कार्ड को, तो Download आधार है ना, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब आपको आधार नंबर पता चल ही गया तो अपना आधार नंबर डालेंगे, ये कैप्चा डालेंगे, सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालकर जैसे ही वेरीफाई करेंगे आपका आधार कार्ड यहीं से Download हो जाएगा। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स के पास भी शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।